गुज़श्ता रोज़ मैंने पिछले तीन महीनों की शुगर का मशहूर टेस्ट H B A one C H B A एक सी कराया। इसके साथ ही फास्टिंग में यानी चौदह घंटों के फाक़े के साथ लिपिड प्रोफाइल कराया। इसमें चार पाँच मुख्तलिफ नौइयत के cholesterols, cholesterol, triglyceride, H D L, L D L, V D L की तफसील पता चलती है। आज रिज़ल्ट आया तो अल्हम्दुलिल्लाह सब कुछ बहुत ही उम्दा था। H B A one C पाँच अशारिया नौ था, यानी प्री डायबिटिक पोजीशन में। ये टेस्ट हर तीन माह बाद करा लेना चाहिए, मुझसे सस्ती की वजह से लेट हो गया। कोई साल डे बाद ये टेस्ट कराया, तब भी 5.9 ही आया था। अल्हम्दुलिल्लाह मैं पिछले चार पाँच बरसों से शुगर का मरीज़ हूँ और रेगुलर दवाई लेता हूँ। कोलेस्ट्रॉल का भी माशाअल्लाह बहुत अच्छा मामला रहा है, सब नॉर्मल और डिज़ायरेबल। सिर्फ एच डी एल थोड़ा सा कम था। ये गुड कोलेस्ट्रॉल होता है, जो कहते हैं कि बुरे कोलेस्ट्रॉल एल डी एल को खा जाता है। वैसे मेरा बैड कोलेस्ट्रॉल भी खासा कम है माशाअल्लाह। फास्टिंग शुगर भी प्री डायबिटिक पोजीशन में थी। ये सब अल्लाह के फजल विक्रम से हुआ और बेहतरीन तिब्बी मशावरत का भी इसमें हिस्सा है, जो बज़ात खुद रब करीम की रहमत है। मैं अपनी कोताही तस्लीम करता हूँ कि मेरी फ़िज़िकल एक्टिविटी तसल्ली बख्श नहीं। मुझे तीस पैंतीस मिनट वॉक करनी चाहिए, कम अज़ कम हफ्ते में पाँच दिन तो ये ज़रूरी है। अगर ऐसा करता तो H B A one C शायद पाँच सात हो जाए। मुझसे इस हवाले से कोताही हो जाती है, मगर मैं उसकी किसी हद तक तलाफ़ी अपनी नहायत बाकायदगी से दवाई लेने की आदत से कर लेता हूँ। मैं सौ दिनों में से निन्यानवे अशारा निन्यानवे दिनों में अपनी सुबह शाम की दवाई लेता हूँ। चाय, कहवा वगैरह में चीनी छोड़ी हुई है। खीरे, बंद गोभी, तर, आइसबर्ग वगैरह का सलाद बाकायदगी से। सफ़ेद डबल रोटी, बेकरी आइटम और रूटीन में कोल्ड ड्रिंक्स, जूसेस वगैरह भी नहीं लेता। मीठा भी कभी कभार किसी दावत वगैरह पर खा लिया, यानी महीने में एक आध बार। खाने पीने की मैं बातें बहुत करता हूँ, मगर वैसे एहतियात ही करता हूँ। साल में सिर्फ एक बार निहारी खाता हूँ, सख्त सर्दी में एक आध बार पाए या कभी सिर्फ एक बार हरीसा। यानी अगर सर्दियों का मौसम चार पाँच माह रहा तो सिर्फ तीन खाने के वक्त बदपरहेजी, और जब भी ऐसा किया इसके अगले तीन चार दिन एहतियात की। जौ का दलिया, जौ गंदम की मिक्स रोटी वगैरह। इसके बावजूद मैं कहना चाहता हूं कि अगर मुझे डॉक्टर आसिम अल्लाह बख्श की बेहतरीन तिब्बी मशावरत और उनकी मेडिकल रहनुमाई मुयस्सर ना होती तो शायद ये रिजल्ट्स ना आते। अपने दोस्तों और फेसबुक अहबाब को हमेशा इसीलिए डॉक्टर आसिम अल्लाह बख्श की तरफ ही मुतवज्जे करता हूँ कि उनका दम गनीमत है। Doctor Asim Allah Bakhsh King Edward Medical College के ग्रेजुएट और एम सी पी एस हैं। वो अमरहम डॉट पी के पर फैमिली फिजिशियन हैं। अब पाकिस्तान में या दुनिया में कहीं पर हूँ, इस ऐप के थ्रू एक बहुत ही मुनासिब रकम अदा करके उनसे टाइम लेकर वीडियो कॉल कर सकते हैं। कमेंट्स में मरहम का लिंक भी डाल दूंगा। लाहौर में रहने वाले के लिए अलबत्ता आसानी यह है कि डॉक्टर आसिम साहिब हफ्ते में चार दिन पीर, मंगल, बुध और जुमा एक बड़ी नुमाया जगह पर शाम साढ़े छः से आठ बजे तक क्लिनिक पर बैठते हैं।
ये लाहौर की कैनाल रोड पर वाक़ मशहूर डॉक्टर अस्पताल जौहर टाउन के सामने वाक़ केक एंड बेक्स से मुलहक clinic Khalid Sultan medical centre facing canal है। खालिद सुल्तान सेंटर पर मालूमात अपॉइंटमेंट के लिए कैसर रिजवान सिफर तीन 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 चार एक पाँच सात सात सिफर चार से राब्ता किया जा सकता है। याद रहे कि ये वही हमारे मशहूर मकबूल पसंदीदा डॉक्टर आसिम अल्लाह बख्श हैं, जिनकी फेसबुक पोस्टें और मुख्तलिफ पोस्टों पर किए गए उनके कमेंट्स बेतहाशा रश लेते हैं। मेरे नज़दीक डॉक्टर आसिम अल्लाह बख्श एक इंतहाई दयानतदार, डेड इंस्ट और बहुत ही समझदार डॉक्टर हैं, जो बड़ी दानिशमंदी से मरीज़ का तजज़िया करते और बेलाग सच्ची खरी राय देते हैं। एक ऐसा डॉक्टर जिस पर आप आंखें बंद करके भरोसा कर सकते हैं। ये मेरी ज़ाती ज़मानत है। मैं पिछले 18 बरसों से अपने और अपने अहल खाना के हर तिब्बी मामले में डॉक्टर आसिम अल्लाह बख्श की मशावरत और रहनुमाई ही लेता हूँ और मैंने बहुत बार बड़े बड़े नामवर प्रोफेसरों को उनकी राय और तशख़ीस से मुत्तफ़िक़ होते देखा है।